ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं गोपा सान्याल। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। राज्य विधानसभा का बजट सत्र राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शुरू हुआ। राज्यपाल ने कहा कि कोरोना संकट के दौरान भी प्रदेश ने विभिन्न क्षेत्रों में अनेक नई उपलब्धियां हासिल की हैं। राज्य में बड़ी औद्योगिक इकाइयों की स्थापना प्रक्रिया को सरल बनाने और इनकी निगरानी के लिए मुख्यमंत्री ने मोबाइल ऐप लॉन्च किया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के क्रियान्वयन में बिलासपुर जिले ने देश में सर्वोच्च स्थान हासिल किया और कोरोना संकट के दौरान उल्लेखनीय काम करने के लिए भारत स्काउट और गाइड छत्तीसगढ़ को देशभर में तीसरा पुरस्कार प्राप्त हुआ। श्रोताओं, कोरोना महामारी के खिलाफ देश एकजुट होकर लड़ रहा है। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
अब समाचार विस्तार से। छत्तीसगढ़ विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो गया है। सत्र का शुभारंभ राज्यपाल अनुसुईया उइके के अभिभाषण से हुआ। अपने अभिभाषण में सुश्री उइके ने कहा कि पिछला साल अनेक चुनौतियों से भरा रहा था। कोरोना काल में भी राज्य सरकार ने अनेक क्षेत्रों में नई उपलब्धियां हासिल की हैं। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ पंचानवे प्रतिशत से अधिक किसानों का समर्थन मूल्य पर धान खरीदने वाला देश का पहला राज्य बन गया है।
चुनौतियों के बीच सुधार और संकल्प के साथ समर्थन मूल्य पर धान खरीदी की गई। इस वर्ष सर्वाधिक इक्कीस लाख बावन हजार नौ सौ अस्सी किसान पंजीकृत हुए थे, जिनमें से बीस लाख तिरपन हजार चार सौ तिरासी किसानों ने अपना धान बेचा। इस प्रकार कई व्यवस्था और नए संकल्प से छत्तीसगढ़ पंचानवे दशमलव चालीस प्रतिशत किसानों का धान खरीदने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। धान खरीदी के हर पहलू पर एक नया कीर्तिमान बना है, जैसे कुल पंजीकृत रकबा, कुल धान खरीदी का रकबा, कुल उपार्जित धन की मात्रा बयानवे लाख मैट्रिक टन को पार करना किसी चमत्कार से कम नहीं है। इन उपलब्धियों से न सिर्फ किसानों के जीवन में बल्कि पूरे प्रदेश में कृषि उत्पादन और खुशहाली का एक नया दौर शुरू हुआ है।
कोरोना संकट के दौरान स्कूली बच्चों की पढ़ाई प्रभावित न हो, इसके लिए भी सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में नवाचारों पर बल दिया। राज्यपाल ने कहा कि पढ़ई तुअर दुआर, मोहल्ला कक्षा और लाउड स्पीकर स्कूल जैसे तरीकों से 25 लाख से अधिक बच्चों को लाभ पहुंचा है। राज्यपाल ने बताया कि विमानन सेवाओं के माध्यम से कनेक्टिविटी का विस्तार किया जा रहा है। सुश्री उइके ने उम्मीद जताई कि बस्तर के बाद बिलासपुर में भी अंतर्राज्यीय विमानन सेवा शुरू होने से प्रदेश को बहुत लाभ होगा। राज्यपाल ने सदन के सदस्यों से राज्य सरकार की विकासपरक जनहितकारी नीतियों, योजनाओं और अभियानों में सक्रिय भागीदारी निभाने की अपील की।
मैं आप सभी जनता के नुमाइंदों से आग्रह करती हूँ कि राज्य सरकार की विकास परक जनहितकारियों, नीतियों, योजनाओं, कार्यक्रम को अभियानों में सक्रिय भागीदारी निभाएं और अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र की जनता को शासकीय योजनाओं का लाभ पहुंचाने में मददगार बने।
राज्यपाल के अभिभाषण के कृतज्ञता ज्ञापन प्रस्ताव पर चर्चा सदन में 25 और 26 फरवरी को होगी। कल विधानसभा में पूर्व संसदीय सचिव ओमप्रकाश राठिया, अविभाजित मध्यप्रदेश के पूर्व मंत्री डॉक्टर भानुप्रताप गुप्ता, पूर्व संसदीय सचिव लक्ष्मण राम और राज्य विधानसभा के पूर्व सदस्य रोशन लाल के निधन का उल्लेख कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की जाएगी। राज्य विधानसभा का यह बजट सत्र 26 मार्च तक चलेगा। इस दौरान कुल 24 बैठकें होंगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, जिनके पास वित्त विभाग का प्रभार है, वे आगामी एक मार्च को विधानसभा में बजट प्रस्तुत करेंगे। राज्य में बड़ी औद्योगिक इकाइयों की स्थापना प्रक्रिया को सरल बनाने और इनकी निगरानी के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज विधानसभा परिसर स्थित अपने कार्यालय कक्ष से इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया। इसके जरिए उद्योगपति अपनी इकाई की स्थापना के लिए अनेक चरणों में विभिन्न विभागों और संस्थाओं से अनुमति और पंजीयन सहित अन्य लंबित आवेदनों की जानकारी सीधे उद्योग विभाग के साथ साझा कर सकेंगे। आधिकारिक जानकारी के अनुसार राज्य में कुल 104 औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के लिए एमओयू किए गए हैं, जिसमें करीब बयालीस हजार पांच सौ करोड़ रूपये का पूंजी निवेश किया जाना प्रस्तावित है। इसके माध्यम से लगभग साढ़े छह लाख लोगों को रोजगार मिल सकेगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के क्रियान्वयन में बिलासपुर जिले ने देश में सर्वोच्च स्थान हासिल किया है। इस उपलब्धि के लिए भारत सरकार के कृषि मंत्रालय द्वारा 24 फरवरी को नई दिल्ली में बिलासपुर जिले को पुरस्कृत किया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे ने इसे गौरवपूर्ण उपलब्धि बताते हुए किसानों को शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित होना इस बात का प्रतीक है कि छत्तीसगढ़ राज्य कृषक कल्याण के क्षेत्र में देश का रोल मॉडल बनने की ओर अग्रसर है। गौरतलब है कि केंद्रीय कृषि मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के दो वर्ष पूरे होने पर इसके क्रियान्वयन में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों और जिलों को पुरस्कृत करने के लिए चयनित किया गया है। बिलासपुर जिला किसानों के आधार प्रमाणीकरण और सम्मान निधि का लाभ सुनिश्चित करने के मामले में देश में पहले स्थान पर रहा है।
छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा तीन लाख दस हजार को पार कर चुका है। इनमें से करीब तीन लाख चार हजार मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान में प्रदेश में तीन हजार एक सौ बारह कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज चल रहा है। कल प्रदेश में एक सौ तिरपन नए मरीज मिले हैं। वहीं दुर्ग स्थित भिलाई इस्पात संयंत्र के जवाहरलाल नेहरू स्वास्थ्य और अनुसंधान केन्द्र में कोरोना टीकाकरण अभियान के पहले चरण में अब तक दो हजार दो सौ बयानवे व्यक्तियों को टीके लगाए जा चुके हैं। टीकाकरण का दूसरा चरण कल से शुरू होगा। इस बीच रायपुर और दुर्ग जिले की ग्रामीण जनता को कोरोना महामारी की रोकथाम और टीकाकरण अभियान के संबंध में जागरूक करने के उद्देश्य से ई रिक्शा जागरूकता रथ चलाया जा रहा है। इस कोरोना जागरूकता रथ को पत्र सूचना कार्यालय रायपुर के निदेशक कृपाशंकर यादव और प्रादेशिक लोक संपर्क कार्यालय रायपुर के कार्यालय प्रमुख शैलेश फाये ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। भारतीय जनता पार्टी ने राज्य सरकार पर कोरोना संक्रमण के खतरों के बावजूद दबाव डालकर स्कूल खोलने का आरोप लगाया है। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता संजय श्रीवास्तव ने कहा है कि राज्य सरकार जिला शिक्षा अधिकारियों के माध्यम से स्कूल चलाने के लिए शिक्षकों को मजबूर कर रही है। उन्होंने आरोप लगाया कि बिना लिखित आदेश के स्कूल खोले जा रहे हैं। ऐसे में अगर कोरोना संक्रमण फैलता है तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। श्री श्रीवास्तव ने कहा कि जल्दबाजी में स्कूल खोलने की वजह से पिछले दिनों दो स्कूलों में बच्चे कोरोना संक्रमित हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार अगर अमानवीय रूप अपनाते हुए स्कूलों को खोलने का दबाव बनाती है तो अगर कोई भी विद्यार्थी या शिक्षक संक्रमित हुए तो भाजपा इस गंभीर विषय पर चुप नहीं रहेगी। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। कोरोना संकट के दौरान उल्लेखनीय काम करने के लिए भारत स्काउट और गाइड छत्तीसगढ़ को देशभर में तीसरा पुरस्कार प्राप्त हुआ है। नई दिल्ली में आज आयोजित एक समारोह में मुख्य राष्ट्रीय आयुक्त डॉक्टर के के खंडेलवाल ने राज्य सचिव कैलाश सोनी को यह पुरस्कार प्रदान किया। गौरतलब है कि कोरोना संकट काल के दौरान स्काउट और गाइड्स ने प्रदेश में जरूरतमंदों की सहायता करने के साथ ही जन जागरण अभियान भी चलाया था। कांकेर जिले के आमाबेड़ा थाना क्षेत्र से बीएसएफ के जवानों ने तीन जिंदा बम और रेडियो सेट बरामद करने में सफलता हासिल की है। माओवादियों ने सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के उद्देश्य से इस क्षेत्र में विस्फोटक लगा रखा था, लेकिन जवानों की सक्रियता से विस्फोटक को बरामद कर सफलतापूर्वक निष्क्रिय कर दिया गया। इस बीच सीमावर्ती राज्य महाराष्ट्र के सालेकसा थाना क्षेत्र में सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच मुठभेड़ होने की खबर है। इस दौरान दोनों ओर से फायरिंग हुई, लेकिन इस गोलीबारी में किसी के हताहत होने की जानकारी नहीं है। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ ने कांकेर जिले के अंदरूनी इलाकों में स्थित कई गांवों में ग्रामीणों को दैनिक उपयोग की वस्तुएं वितरित करने के साथ ही मुफ्त इलाज की सुविधा भी दी है। सिविक एक्शन कार्यक्रम के तहत बीएसएफ के कांकेर स्थित एक सौ संतानवीं वाहिनी के जवानों ने कांकेर के परतापुर और मुसुरघाट गांव के पांच सौ से अधिक ग्रामीणों की मदद की। इस मौके पर चिकित्सा शिविर भी लगाया गया।
दुर्ग जिले के पाटन में आयोजित राज्य स्तरीय छत्तीसगढ़ी खेल मड़ई के समापन कार्यक्रम में विजेता खिलाड़ियों को पुरस्कृत किया गया। इस खेल मड़ई का आयोजन खेल और युवा कल्याण विभाग तथा छत्तीसगढ़ ओलंपिक संघ द्वारा किया गया था। समापन कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ ओलंपिक महासंघ के सचिव गुरूचरण सिंह होरा और उपाध्यक्ष जीएस बामरा ने विजेताओं को पुरस्कृत किया। इस खेल मड़ई के दौरान राज्य के पारंपरिक खेल संखली, तुवे लंगरची, गेड़ी, भौंरा, गिल्ली डंडा और पिट्ठुल की स्पर्धाएं हुईं। बिलासपुर जिले के कोपरा जलाशय में आयोजित पक्षी महोत्सव का कल समापन हुआ। हमर चिरई हमर चिन्हारी कार्यक्रम के तहत इस पक्षी महोत्सव का आयोजन वन विभाग द्वारा किया गया। वन मंत्री मोहम्मद अकबर के मार्गदर्शन में आयोजित इस महोत्सव में पर्यावरण संरक्षण के संदेशों पर आधारित फोटोग्राफी, चित्रकला और रंगोली स्पर्धाओं का आयोजन भी किया गया। इस दौरान विजेता प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया गया। समापन कार्यक्रम में विधायक रश्मि सिंह ने कहा कि इस महोत्सव के माध्यम से लोगों को पक्षियों के संरक्षण और संवर्धन के लिए प्रेरित किया गया। महोत्सव स्थल पर पक्षियों को देखने के लिए विशेष रूप से मचान बनाए गए थे। वहीं इस महोत्सव के जरिए प्लास्टिक मुक्त कार्यक्रम का संदेश भी दिया गया। इतना ही नहीं, महोत्सव के समापन के बाद कोपरा जलाशय के आसपास के स्थानों की सफाई भी की गई ताकि यह क्षेत्र स्वच्छ रहे। और अब कुछ खबरें संक्षिप्त में। जबलपुर के प्रोफेसर अरुण दिवाकर नाथ वाजपेयी को बिलासपुर स्थित अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है। राज्यपाल और कुलाधिपति अनुसुईया उइके ने यह नियुक्ति की है। राज्य विधानसभा के बजट सत्र के दौरान उठाए जाने वाले मुद्दों पर विचार विमर्श के लिए आज भाजपा विधायक दल की बैठक हुई। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने बताया कि इस बैठक में अगले एक सप्ताह के लिए विभिन्न विषयों पर आधारित एक कार्ययोजना तैयार की गई है। छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल द्वारा आयोजित हाईस्कूल और हायर सेकेंडरी की मुख्य अवसर परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश की अंतिम तिथि आगामी चार मार्च तक बढ़ा दी गई है। इसके लिए विद्यार्थियों से पांच सौ रूपये विलंब शुल्क लिया जाएगा। पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों में लगातार हो रही बढ़ोतरी के विरोध में आज धमतरी में युवा कांग्रेस के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान पार्टी कार्यकर्ताओं ने रैली निकाली और पेट्रोल, डीजल और गैस की बढ़ती कीमतों में कमी लाने की मांग की। कोंडागांव जिला रोजगार और स्वरोजगार मार्गदर्शन केन्द्र द्वारा छब्बीस फरवरी को कोंडागांव के डोंगरीपारा स्थित लाइवलीहुड कॉलेज में रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। गर्मी के दिनों में राजनांदगांव जिले में पेयजल संकट से निपटने के लिए मटिया मोती जलाशय से एक सौ पचास एमसीएफटी पानी छोड़ा गया है। कवर्धा में पुलिस द्वारा भीड़भाड़ वाले इलाकों में स्टंट करने और तेज आवाज वाले साइलेंसर का इस्तेमाल करने वाले मोटरसाइकिल चालकों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। कोयम्बटूर में आयोजित सीनियर नेशनल पावरलिफ्टिंग चैंपियनशिप में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की महिला खिलाड़ी जे रामालक्ष्मी ने गोल्ड मेडल जीता है। और रेल मंत्री पीयूष गोयल ने नई दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रीवा और जबलपुर चांदा फोर्ट जबलपुर के बीच चलने वाली त्रिसाप्ताहिक एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन का शुभारंभ किया। इधर दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा यात्रियों की सुविधा के लिए कल तेईस फरवरी से तेरह पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। इनमें चिरमिरी बिलासपुर पैसेंजर ट्रेन भी शामिल है। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
राज्य विधानसभा का बजट सत्र राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शुरू हुआ। राज्यपाल ने कहा कि कोरोना संकट के दौरान भी प्रदेश ने विभिन्न क्षेत्रों में अनेक नई उपलब्धियां हासिल की हैं। राज्य में बड़ी औद्योगिक इकाइयों की स्थापना प्रक्रिया को सरल बनाने और इनकी निगरानी के लिए मुख्यमंत्री ने मोबाइल ऐप लॉन्च किया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के क्रियान्वयन में बिलासपुर जिले ने देश में सर्वोच्च स्थान हासिल किया। और कोरोना संकट के दौरान उल्लेखनीय काम करने के लिए भारत स्काउट और गाइड छत्तीसगढ़ को देशभर में तीसरा पुरस्कार प्राप्त हुआ। और इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन ही समाप्त हुआ। नमस्कार।